नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, competition exams के प्रीवियस पेपर हम आपको सॉल्यूशन करवाते आए हैं और ये हमारा पेपर Pune METRO का है। Maha metro technician electrical का दोस्तों ये पेपर है और अभी रिसेंटली 19 अक्टूबर 2021 को ये पेपर हुआ है। साथियों, इसमें ट्रेड थ्योरी के 100 क्वेश्चन थे, 25-25 क्वेश्चंस के तीन पार्ट हम आपको सॉल्यूशन करवा चुके हैं और आज ये इसका फाइनल पार्ट है जहां 76 से लेकर 100 तक क्वेश्चंस का हम सॉल्यूशन करने वाले हैं। आपसे निवेदन रहेगा कि सभी क्वेश्चन को लास्ट तक आप ज़रूर देखें। हमारे चैनल पर आप नए हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फॉरवर्ड भी कीजिए ताकि अपने दोस्तों तक ये कंटेंट पहुंच सके। दोस्तों, आपसे कई बार निवेदन कर चुका हूं क्योंकि मेरे पास हर दिन व्हाट्सएप पर मैसेजेज आते हैं, कभी फ़ोन कॉल्स आते हैं और वो बोलते हैं कि हमने तो चैनल ही आज देखा है। दोस्तों, पिछले तीन साल से चैनल चला रहा हूं, आपसे निवेदन है वीडियो दोस्तों तक पहुंचाया करें प्लीज़। आप जो भी सोशल मीडिया यूज करते हैं, जिस भी व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े हुए हैं, एक बार प्लीज़ हमारा वीडियो भी शेयर करें। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन एक और रहेगा कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है हमारा एंड्रॉयड ऐप, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो कर लीजिए। ऐप में फ्री प्रैक्टिस टेस्ट भी आपके लिए अवेलेबल है, पेड वीडियो कोर्स और पेड टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, आप चाहे तो वहाँ से ले सकते हैं। दोस्तों, इस पेपर के अगर आपने प्रीवियस पार्ट नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर वो भी ज़रूर देखिएगा। आइए दोस्तों, हम आज के पार्ट से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 76 रहेगा हमारा और बहुत सिंपल सा है और मुझे उम्मीद है कि ये क्वेश्चन तो आपने पहले भी देखा ही होगा। मैंने भी शायद टेस्ट एग्जाम्स में कई बार आपको ये दिया भी है। चलिए ज़रा सवाल नंबर 76 आपकी स्क्रीन पर है और वो ये कह रहा है कि the starting resistance of DC motor is generally, DC मोटरों का प्रारंभिक प्रतिरोध सामान्यतः कितना होता है। हम सब जानते हैं डीसी मशीन के आर्मेचर का प्रतिरोध एक ओम या इससे भी कम होता है, है कि नहीं। ये लो रेजिस्टेंस की श्रेणी में आ जाएगा, यानी स्टार्टिंग प्रतिरोध जो है वो बहुत कम होता है। इसलिए तो फिर हमने आर्मेचर के सीरीज में एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, बाहरी प्रतिरोध जोड़ा। इस संपूर्ण व्यवस्था को स्टार्टर नाम दिया हमने। और हाई करंट के दो कारण होते हैं डीसी मोटर के, उन दो कारणों में से एक कारण यही होता है कि आर्मेचर का प्रतिरोध बहुत कम होना, एंड सेकंड वन आता है स्टार्टिंग के समय बैक ईएमएफ का मान जीरो होना। क्योंकि डीसी मोटर के आर्मेचर में करंट का अपोजिशन दो ही चीज़ें करती है, एक आर्मेचर का रेजिस्टेंस और दूसरा बैक ईएमएफ। ठीक है, चलिए ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही रहेगा और सिंपल सा क्वेश्चन है, मुझे लगता है कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। अगला क्वेश्चन साथियों हिस्टेरिसिस मोटर के बारे में है। दोस्तों, इस पर मैंने थ्योरी की क्लास कंप्लीट आपको दी हुई है, आप प्लेलिस्ट में जाकर वो थ्योरी की क्लास भी देख सकते हैं। आइए ज़रा बात करते हैं। हिस्टेरिसिस मोटर का कार्य सिद्धांत पूछा है। इस मोटर की संरचना ये होती है कि इसका रोटर जो होता है वो कठोर क्रोमियम स्टील का बना होता है। जनरली हमारे रोटर स्टेटर जितने भी होते हैं वो सब लेमिनेटेड होते हैं, ताकि एडी करंट हानि का मान उसमें कम रहे, ताकि हिस्टेरिसिस हानि का मान उसमें कम रहे। हिस्टेरिसिस मोटर हिस्टेरिसिस हानि के सिद्धांत पे ही काम करती है, यानी मोटर में जितना ज़्यादा हिस्टेरिसिस लॉस होगा ना, उसी के हिसाब से टॉर्क प्रोड्यूस होगा। इस मोटर के रोटर पर ना तो कोई टीथ होते हैं, ना ही कोई वाइंडिंग होती है। रोटर हाई रिटेंटिविटी, उच्च धारणशीलता वाला होता है, तो उसमें जितना ज़्यादा अवशिष्ट चुंबकत्व रहेगा हिस्टेरिसिस हानि उतनी ही अधिक होती है। कंप्लीट मैंने क्लास दी हुई है, आप जाकर प्लेलिस्ट में ज़रूर उसको भी देखिएगा। आइए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। Which is the application of auto transformer. Auto transformer का अनुप्रयोग, यूज पूछा है, कहाँ काम में लेते हैं। देखो auto transformer servo line correction में ही काम में आ सकता है। सर्वो लाइन करेक्शन को मैं थोड़ा और बढ़ाऊं तो आगे, ये है वोल्टेज स्टेबलाइजर का प्रकार, और वोल्टेज स्टेबलाइजर में या तो जेनर डायोड होता है या फिर वेरिएक होता है। ऑटो ट्रांसफार्मर का एक रूप होता है जिसे वेरिएक कहा जाता है। देखो वोल्टेज नापने के लिए ऑटो ट्रांसफार्मर नहीं, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर यानी पीटी काम में लेते हैं। लो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर होता है। करंट मापने के लिए करंट ट्रांसफार्मर यानी सीटी काम में लेते हैं। बहुत सी सिंपल सा ही है ना। अच्छा, कमेंट करके मुझे आप अपना स्कोर ज़रूर बताना कि आज ये 25 क्वेश्चन अगर किसी टेस्ट में आपको मिल जाते तो आपका स्कोर कितना रहता, मुझे ये ज़रूर बताना, ठीक है। और कंप्लीट वीडियो को देखो तो मुझे बताया करो कि हमने लास्ट तक क्वेश्चंस को देखे हैं। इससे क्या है कि हमें भी पता लगता है कि हाँ बच्चों ने ये क्वेश्चन देख लिया, ये क्वेश्चन देख लिया, क्योंकि कई बार ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो पेपर में सॉल्यूशन करवाने के बाद हम उसको स्किप कर देते हैं। हम सोचते हैं कि बच्चों ने ये तो टेस्ट से देख ही लिया होगा। आइए जरा अगला क्वेश्चन, सीरीज मोटर का यूज पूछा है। डीसी सीरीज मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क अधिक होता है क्योंकि इसका टॉर्क आर्मेचर धारा के वर्ग के समानुपाती होता है। हाई स्टार्टिंग टॉर्क के कारण क्या करते हैं कि इस मोटर का उपयोग हम जो है वो क्रेन, होइस्ट, ट्रामवे यानी ट्रैक्शन जॉब जितनी भी होती है, खिंचाव कार्य जितने भी होते हैं, उन सब में हम इस मोटर का उपयोग करते हैं, ठीक है। होइस्ट इसका आ जाएगा। वैसे देखो इलेक्ट्रोप्लेटिंग, वेल्डिंग, बैटरी चार्जिंग, इन सब में तो जनरेटर काम में आएगा।
यांत्रिक ऊर्जा जिसमें प्राप्त करने की आवश्यकता है वो तो एक ही ऑप्शन है, होएस्ट, बाकी ऑप्शन ही नहीं दिए। ठीक है, चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन। हाँ, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इस तरह के क्वेश्चन पूछे भी जाने चाहिए ताकि हम उसको और बेहतर तरीके से समझ पाएँ। और वैसे इसको मैंने थ्योरी की क्लास में करवाया हुआ भी है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि डीसी जनरेटर में फील्ड फ्लैशिंग से क्या आशय होता है। थोड़ा सा बैक लेकर जाऊंगा। देखो हम सब जानते हैं कि जो सेल्फ एक्साइटेड जनरेटर होते हैं, सीरीज, शंट और कंपाउंड, इनके फील्ड में रेजिडुअल मैग्नेटिज्म, अवशिष्ट चुंबकत्व होता है, जिसके कारण ये वोल्टेज बिल्डअप करते हैं। अगर इनकी फील्ड में अवशिष्ट चुंबकत्व नहीं हो, समाप्त हो सकता है, उसके भी कई कारण हैं, ओवर हीटिंग, शॉर्ट सर्किट, लगातार ओवरलोड और डस्ट पार्शियल आ जाते हैं जैसे कचरा, धूल मिट्टी, तो रेजिडुअल मैग्नेटिज्म जो है वो समाप्त भी हो जाता है। ऐसे में फिर जनरेटर ख़राब तो नहीं हुआ, कुछ नहीं बिगड़ा है, पोल ने मैग्नेट बनाने बंद किया है, तो हम क्या करते हैं उस फील्ड पोल को, जैसे मान लो शंट जनरेटर है तो फील्ड को आर्मेचर से अलग कर दिया और फील्ड के सिरों को किसी एक्सटर्नल डीसी सोर्स से, बाहरी डीसी स्रोत जो होता है ना, उससे हम क्या करते हैं, सप्लाई देते हैं थोड़े समय के लिए, यानी उनको बाहर से मैग्नेटाइज करते हैं। इसको बोलते हैं फील्ड को फ्लैशिंग देना, यानी बाहरी डीसी स्रोत से उत्तेजित करके फील्ड में पुनः अवशिष्ट चुंबकत्व को समाप्त करना फील्ड फ्लैशिंग कहलाता है। अगला क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल है, पावर की यूनिट पूछी है। देखो शक्ति की इकाई क्या होती है, शायद किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, वाट होती है, किलो वोल्ट वोल्टेज की है, वाट आवर और किलो वाट आवर जो है ये एनर्जी की इकाई है, ऊर्जा की इकाई है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, ट्रांसफार्मर के पैरेलल ऑपरेशन का पर्पज क्या है, उद्देश्य क्या है, यानी ट्रांसफार्मर को समांतर में क्यों प्रचालित करते हैं। भाई देखो बहुत सारे कारण हैं, अगर आप देखेंगे तो सबसे पहला ऑप्शन ये है provide more reliability of power, यानी जो शक्ति है, पावर है, सप्लाई है, उसमें ज़्यादा स्थायित्व आएगा। ज़्यादा स्थायित्व मतलब अगर एक ट्रांसफार्मर किसी कारणवश ट्रिप भी हो गया तो दूसरा ट्रांसफार्मर सप्लाई करता रहेगा। ठीक है, बाकी तो आप खुद देख लो, इसमें लिखा हुआ है reduce the number of transformer, transformer की संख्या घटाना, घटाना नहीं, ट्रांसफार्मर की संख्या तो बढ़ जाएगी। अगला जो हमारा क्वेश्चन है दोस्तों बहुत ही सिंपल सा है और ये पूछ रहा है armature reaction of unsaturated DC machine. साथियों डीसी और एसी में मैं थोड़ा सा कंपैरिजन करवा दूं।
डीसी जनरेटर में आर्मेचर रिएक्शन दो तरह की होती है, एक होती है संतृप्त होने से पहले और एक होती है फील्ड पोल संतृप्त होने के बाद। यानी फील्ड पोल सेचुरेट होने से पहले और फील्ड पोल सेचुरेट होने के बाद, दो तरह की होती है। फील्ड पोल सेचुरेट होने से पहले यानी असंतृप्त फील्ड पोल, इसको तो बोलते हैं क्रॉस मैग्नेट। क्रॉस मैग्नेट को हिंदी में हम चुंबकीय विक्षोभ प्रभाव भी बोलते हैं और हिंदी में अपन इसको प्रतिचुंबकन टाइप में बोल सकते हैं। जबकि फील्ड पोल सेचुरेट होने के बाद जो होती है उसको बोलते हैं डीमैग्नेटाइजिंग। यानी इसी क्वेश्चन में अगर क्वेश्चन होता कि armature reaction of a saturated DC machine, तो फिर आपको डी ऑप्शन के साथ जाना है, मैग्नेट है डीमैग्नेटाइजिंग, हिंदी में विचुंबकन बोलते हैं। अब आओ हम बात करते हैं अल्टरनेटर के बारे में। मान लो ये क्वेश्चन अल्टरनेटर के लिए होता तो दोस्तों वहाँ आर्मेचर प्रतिक्रिया पावर फैक्टर पर निर्भर करती है और वो होती है तीन तरह की, ठीक है ना। मैग्नेटाइजिंग होती है जब लीडिंग पावर फैक्टर हो, कैपेसिटिव लोड हो। डीमैग्नेटाइजिंग होती है जब लेगिंग पावर फैक्टर हो, और क्रॉस मैग्नेटाइज होती है जब यूनिटी पावर फैक्टर हो। किसकी बात कर रहा हूँ? अल्टरनेटर की। थ्री फेज सिंगल फेज जो भी हो, अल्टरनेटर की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है ना। एंड आई होप कि आप बहुत अच्छे से चीज़ों को समझ पा रहे हैं और मैं भी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ। अगर ऐसा ही हो रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि हाँ सर हमें समझ में आया। आइए दोस्तों अगला सवाल, थ्री पॉइंट स्टार्टर में होल्डिंग कॉइल कैसे जुड़ी होती है? दोस्तों होल्डिंग कॉइल एनवीसी का ही दूसरा नाम होता है, क्योंकि इसका काम होता है हैंडल को ऑन पोजीशन में होल्ड करके रखना, इसलिए इसका नाम रख दिया होल्डिंग कॉइल। एनवीसी का पूरा नाम होता है नो वोल्ट कॉइल, ताकि जब वोल्टेज नहीं हो तो प्रोटेक्शन दे दे, क्योंकि हैंडल होल्ड नहीं रख पाएगी और क्या करेगा वो ऑफ पोजीशन में आ जाएगा। हम सब जानते हैं फील्ड वाइंडिंग के सीरीज में होती है, है ना। सी ऑप्शन सी हो जाएगा इसके लिए। वहीं अगर टू पॉइंट स्टार्टर का आपसे पूछ लिया जाए तो मोटर या आर्मेचर के सीरीज में बोल सकते हो, और अगर फोर पॉइंट स्टार्टर की बात की जाए तो प्रोटेक्टिव रजिस्टर के सीरीज में वो लगी होती है, ठीक है। अभी सी उत्तर यहाँ पर सही रहेगा और मुझे लगता है आप भी बहुत अच्छे से इस चीज़ को समझ पा रहे हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, थ्री फेज अल्टरनेटर की टर्मिनल मार्किंग कैसे होगी? देखो भाई मैंने सबको बता रखा है, यू वी डब्ल्यू जो है ना ये थ्री फेज वाइंडिंग के सिरे होते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है ये वाइंडिंग अल्टरनेटर की हो, ट्रांसफार्मर की winding, three phase induction motor की वाइंडिंग सेम ऐसे ही होगी। आर वाई बी जो होता है ये फेजों की मार्किंग होती है, L one L two L three जो है ये लाइन की मार्किंग कहलाती है। ठीक है, अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही सिंपल सा है, पूछ रहा है कि which type of bearing is provided in small induction motor to support the rotor shaft. छोटी इंडक्शन मोटरों में किस तरह के बेयरिंग होते हैं? छोटी मोटरें जो होती है ना उनमें बॉल बेयरिंग होते हैं। अगर बहुत ज़्यादा छोटी हो ना उनमें फिर हम बुश बेयरिंग भी डालते हैं, और अगर बड़ी मोटरें हैं तो उनमें रोलर बेयरिंग होते हैं। ठीक है ना, बहुत ज़्यादा ही छोटी हो ना तो बुश बेयरिंग आएगा, और स्मॉल और मीडियम लेवल की अगर है तो उन सब में बॉल बेयरिंग आएगा, और बहुत बड़ी मोटरें हैं तो उनमें रोलर टाइप बेयरिंग लगते हैं। मतलब अंदर जो बॉल है ना वो बॉल ना होकर वो रोलर की आकृति में होती है। अगला दोस्तों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और बहुत छोटा सा क्वेश्चन है। सवाल है कि burning out of winding is due to, winding किसके कारण जल सकती है निम्न में से? बहुत सिंपल सा है, देखो क्या कह रहे हैं कि कैपेसिटर वैल्यू हैविंग चेंज, यानी कैपेसिटर की वैल्यू अगर चेंज कर दी तो ओपन सर्किट ऑफ कैपेसिटर नहीं, शॉर्ट सर्किट है ना। देखो अगर कैपेसिटर शॉर्ट होगा ना तो वो काम तो करेगा नहीं, वाइंडिंग में हायर करंट फ्लो होगी और जैसे ज़्यादा करंट चलेगी तो वाइंडिंग जल सकती है। डी ऑप्शन ही बनेगा यहाँ पर, और तो कोई ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, Direction of rotation of DC series motor can be change by. DC मोटरों की घूमने की दिशा कैसे बदल सकते हैं? दोस्तों इसके हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं। दो ऑप्शन कौन-कौन से होते हैं? एक ऑप्शन तो होता है कि या तो फील्ड वाइंडिंग के सिरे बदल दिए जाए, और दूसरा ऑप्शन होता है आर्मेचर के सिरे बदल दिए जाए, यानी आर्मेचर के टर्मिनल चेंज कर दे। दूसरा ऑप्शन दिया नहीं है, केवल एक ही दिया है, तो फिर सी ऑप्शन सी हो जाएगा। ए ऑप्शन दिया है यहाँ पर कि इंटरचेंजिंग सप्लाई टर्मिनल। देखो सप्लाई के सिरे बदलने से फील्ड और आर्मेचर दोनों के सिरे बदलते हैं, और जब फील्ड और आर्मेचर दोनों के सिरे बदलते हैं तो डीसी मोटर के घूमने की दिशा चेंज नहीं होती है। ये मैंने कई बार पहले भी करवाया है और कारण सहित आपको बताया है कि क्यों चेंज हो जाती है, इसमें क्या होता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर सवाल कह रहा है कि कैपेसिटर स्टार्ट मोटर, जब रनिंग कंडीशन में है तो हम इसकी डायरेक्शन ऑफ रोटेशन को रिवर्स कैसे कर सकते हैं, यानी घूमने की दिशा कैसे बदल सकते हैं। देखो चलती हुई में तो बदल नहीं सकते, है ना। दो वाइंडिंग होती है जिसमें से एक को बोलते हैं रनिंग वाइंडिंग और दूसरी को बोलते हैं स्टार्टिंग वाइंडिंग, ठीक है। वैसे तो हम जनरली इनके टर्मिनल्स को आर वन आर टू और एस वन एस टू लिखते हैं, लेकिन एक्चुअल में जो इनके टर्मिनलों का नाम होता है वो यू वन यू टू और जेड वन जेड टू होता है। तो फिर इनमें से किसी एक के टर्मिनल्स को हमें बदलना होता है। इसमें भी ध्यान रखना, यदि आपने दोनों सिरे एक साथ बदल दिए ना, मतलब दोनों वाइंडिंग के एक सिरे, तो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन में चेंजेस नहीं आता है। किसी एक वाइंडिंग के सिरे बदल, लेकिन इसके लिए आपको मोटर को पहले बंद तो करना होगा ना। तो ए ऑप्शन बहुत सीधा सा है कि मोटर को सप्लाई से डिस्कनेक्ट करेंगे पहले, फिर मोटर को रोकेंगे, फिर उसको सप्लाई के साथ दोबारा जोड़ेंगे, लेकिन रिवर्स कनेक्शन ऑफ मेन और ऑक्सिलरी वाइंडिंग, या तो सहायक वाइंडिंग के या मुख्य वाइंडिंग के सिरे रिवर्स करके मेन सप्लाई के साथ फिर से जोड़ देंगे। बहुत सिंपल तरीका पूछा है और बहुत इजी क्वेश्चन भी पूछा है। मुझे नहीं लगता कि इस क्वेश्चन में आपको कोई प्रॉब्लम होगी क्या। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर सवाल कह रहा है, करें कि एक मोटर की जो कपलिंग होती है उसकी अलाइनमेंट अगर प्रॉपर नहीं हो तो क्या होगा। दोस्तों बहुत सिंपल चीज़ें हैं और ये चीज़ें तो आपको तब समझ में आएगी जब फील्ड में आप प्रैक्टिकली इन चीज़ों को काम में लोगे और देखोगे। मान लीजिए कि मोटर है कोई, उसकी शाफ्ट का ऑयल पंप के साथ कपलिंग करनी थी। दोस्तों अगर ये मिस अलाइन है ना, गलत अलाइनमेंट है, तो मोटर में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होगा, मोटर शोर भी बहुत करेगी और हो सकता है कि मोटर की शाफ्ट बेंट हो जाए और मोटर ट्रिप हो जाए या वाइंडिंग ही जल जाए, ठीक है ना। ए ऑप्शन है motor makes vibration and noise, शोर करेगी, वाइब्रेशन यानी कंपन बहुत होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों बहुत सिंपल है, ट्रांसफार्मर में शॉर्ट सर्किट टेस्ट क्यों करते हैं? तो कॉपर लॉस के लिए है, आयरन लॉस के लिए ओपन सर्किट टेस्ट है। बहुत ही सिंपल चीज़ है, ये तो जानते ही हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वायु से ट्रांसफार्मर में नमी प्रवेश ना कर जाए, इसको रोकने के लिए सिलिका जेल लगाते हैं। सिलिका जेल कहाँ लगती है, किस भाग में लगती है? तो ब्रीदर में लगेगी, है कि नहीं। बहुत सिंपल सी चीज़ है ना, ब्रीदर में ही तो सिलिका जेल होती है। और इसके कलर का ध्यान रखना भैया ना, न्यू अगर है तो ये आपके ब्लू कलर की होती है, जैसा स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन, किस मोटर को बिना भार के कभी नहीं चलाना चाहिए? तो ये सीरीज मोटर है भाई। इस क्वेश्चन में आपको कुछ सीखने की ज़रूरत थोड़ी है, हम सब जानते हैं ना क्यों नहीं चलाना चाहिए, क्योंकि इस मोटर की गति भार के व्युत्क्रमानुपाती है। अगर भार जीरो होगा तो गति अनंत होगी और अनंत गति पर आर्मेचर पर अपकेंद्रीय बल लगेगा जो उसे बाहर निकाल कर फेंक देगा, आर्मेचर टूट सकता है, बाहर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, डीसी मोटरों की उच्च स्टार्टिंग धारा को कम कैसे करेंगे? रिड्यूस का मतलब होता है घटाना, तो भाई स्टार्टर का उपयोग करेंगे।
और आप खुद देखो ना option, field diverter, armature diverter, ये तो स्पीड कंट्रोल करने के लिए है, ना कि करंट कंट्रोल के लिए। तो कंट्रोल के लिए तो स्टार्टर ही आएगा। धारा ज़्यादा क्यों होती है, इसके मैंने दो कारण आपको बताए थे, वो भी ज़रूर याद रखना। और स्टार्टर में ऐसा क्या होता है कि करंट कम हो गई, ये भी आप ध्यान रखना। बड़ी डिटेल से मैंने चीज़ें आपको पहले ही शेयर कर दी थी। आगे देखो रिपीट हो गया क्वेश्चन, अभी मैंने बताया था। कौन सी सिंगल फेज मोटर ऐसी है जिसके रोटर में ना तो कोई टीथ होता है और ना ही कोई वाइंडिंग होती है, बताया था ना मैंने। कौन सी मोटर है? हाँ, स्ट्रेसिस मोटर। इसका रोटर कठोर क्रोमियम स्टील का बना होता है और रोटर हाई रिटेंटिविटी यानी उच्च धारण क्षमता वाला होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। कह रहा है कि which statement regarding two value capacitor motor is incorrect. दो मान वाले कैपेसिटर यानी कैपेसिटर स्टार्ट कैपेसिटर मोटर जो है, कैपेसिटर रन मोटर जो है, उसके बारे में इनकोरेक्ट गलत कौन सा है? स्टार्टिंग टॉर्क ज़्यादा होता है, रिवर्सिंग मोटर, मोटर की डायरेक्शन बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और low starting as well as rushing current, ठीक है, स्टार्टिंग में करंट ज़्यादा होती है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। सी ऑप्शन क्या कह रहा है कि it is preferred to permanent split single value capacitor motor where frequently reversal are required. यानी ये कह रहा है कि बार बार अगर आपको डायरेक्शन चेंज करनी हो ना तो इसकी जगह परमानेंट कैपेसिटर मोटर को लगाएंगे। बोले नहीं, ऐसा नहीं होता है ना, तो ये स्टेटमेंट गलत है, बाकी सारे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। कह रहा है कि अगर मतलब ब्रुशों के साथ क्या होगा यदि ब्रुश बॉक्स और कम्यूटेटर के बीच दूरी ज़्यादा रखी जाएगी। देखो जनरली अगर ये कम्यूटेटर है ना तो ब्रुश यहाँ होते हैं और यहाँ होल्डर होते हैं, इस तरह से ब्रुशों के बीच में ये थोड़ा सा गैप रखा जाता है। यदि ये गैप ज़्यादा होगा ना तो ब्रुशों के टूटने की संभावना ज़्यादा रहेगी, क्योंकि ब्रुश जो है वो फिर उस दबाव या प्रेशर को झेल नहीं पाएंगे जो स्लाइडिंग के दौरान उसको मिलता है। अगला क्वेश्चन, अल्टरनेटर का जो पावर फैक्टर है वो कैसे डिसाइड होगा? भार के आधार पर निर्धारित होता है, है ना। कौन सा भार है तो पावर फैक्टर कैसा होगा, हमने पहले भी किया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि सेलेनियम रेक्टिफायर जो होते हैं ये किस पोटेंशियल तक काम में लेते हैं? तो इनको 100 वोल्ट तक ही काम में लेते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। मेटल रेक्टिफायर का ये प्रकार है, कॉपर ऑक्साइड और सेलेनियम ऑक्साइड।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने कि जो फ्रैक्शनल हॉर्स पावर एफ मोटरें होती है, बहुत छोटी मोटरें होती है, उनमें बेरिंग कौन सा होता है? सिंपल बेरिंग होते हैं या स्लीव वाले बेरिंग होते हैं उनमें? ठीक है, ए ऑप्शन सही रहेगा। तो बस दोस्तों ये थे आज के 25 क्वेश्चन और ये चार पार्ट में हमारा पेपर हो गया कंप्लीट। आपसे निवेदन है चारों पार्ट यानी 100 क्वेश्चन को आप ज़रूर देखें ताकि हम अच्छे से इसको समझ पाएँ। आज का आपका स्कोर कितना रहा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, दोस्तों को शेयर करना, चैनल पर आप नए हो तो ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना।